Hello friends, VUSport match preview में आपका फिर से स्वागत है। न्यूजीलैंड बनाम श्रीलंका फर्स्ट O D I और इस फैंटेसी Preview में हम देखेंगे टॉप पिक्स, डिफरेंशियल ऑप्शंस और कैप्टनसी चॉइसेस। इस वीडियो के प्रायोजक हैं Vision eleven, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो।
फास्ट बॉलिंग करनी है तो फास्ट रन अप भी जरूरी है।
अब जिसने भी विजन इलेवन पे टीम बनाई है, असली केयर तो वही करेंगे। Download vision eleven. इस खेल में वित्तीय जोखिम तत्व हैं और इसकी आदत पड़ सकती है। कृपया जिम्मेदारी से अपने जोखिम पर खेलें।
बात करें इस गेम की तो ये पहला मैच होगा ईडन पार्क ऑकलैंड पर। दोनों ही टीम्स अपना आखिरी O D I सीरीज इंडिया के सामने हार कर आ रहे हैं। कोशिश पूरी करेंगे कि वर्ल्ड कप की प्रेपरेशन में वापस जीत की तरफ बढ़ें। टेस्ट मैचेस जो हुए थे वहां पर न्यूजीलैंड ने क्लीन स्वीप करा है टू नील से। रोमांचक हुए थे टेस्ट मैचेस। श्रीलंका ने कोशिश पूरी करी पर वो जीत नहीं पाए। और दोस्तों न्यूजीलैंड के पास होम एडवांटेज है जिससे they will start as favourites in this game. बात करते हैं दोस्तों एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की, तो न्यूजीलैंड की तरफ से Finn Allen and Chad Bowes ये दोनों ओपन करते हुए नजर आएंगे। बाउस बहुत ही एक्सप्लोसिव बैटर हैं। Will young number तीन पर, Mitchell at four, Latham at five, Phillips at six, Henry Shipley exciting bowler हैं, ये आपकी टीम में भी नजर आने चाहिए, ये होंगे नंबर सात पर। Matt Henry at eight, Sodhi at nine and Blair Tickner रहेंगे नंबर ग्यारह पर। श्रीलंका की बात करें तो यहां पर ओपनिंग करेंगे निसांका एंड नुवानिदु फर्नांडो। इंडिया वाली सीरीज याद है ना, ओपनिंग गेम में हाफ सेंचुरी लगाकर आ रहे थे फर्नांडो। कुशल मेंडिस नंबर तीन पर, de Silva number four, Mathews at five, Shanaka at six, Hasaranga at seven, Chamika Karunaratne आठ पर, Kumara at nine, Rajitha at ten. और अगर श्रीलंका सेकेंड स्पिनर खिलाएगी तो तीक्ष्णा या फिर प्रमोद मधुशन को इस गेम में मौका मिल सकता है। चलते हैं दोस्तों अब दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड की तरफ। तो लास्ट टेन गेम्स अगर आप देखोगे तो उसमें से न्यूजीलैंड आठ बार जीती है, श्रीलंका एक बार जीती है और एक गेम नो रिजल्ट था। इस वेन्यू की बात करें तो ईडन पार्क ऑकलैंड पे अगर आप देखोगे लास्ट टेन गेम्स जो हुए हैं, टीम बैटिंग फर्स्ट चार बार जीती है और चेस करते हुए छह बार। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहां पर दो सौ छप्पन रहा है। तो दोस्तों यदि ये एक ग्रीन टॉप निकलता है और न्यूजीलैंड बॉलिंग फर्स्ट कर रही है तो इस विकेट पर ऑस्ट्रेलिया ने भी स्ट्रगल करा है इन the past. Surprise मत होना अगर श्रीलंका एक सौ पचास या उसके आसपास भी निपट जाए तो। पेस वर्सेस स्पिन की बात करेंगे तो पेसर्स को यहां पर एक एडवांटेज है, काफी अच्छा एडवांटेज है और वो इस गेम में भी आपको नजर आ सकता है। चलिए दोस्तों देखते हैं प्लेयर्स का रिकॉर्ड इस वेन्यू पर। न्यूजीलैंड की तरफ से टॉम लेथम की बात करें तो चार इनिंग्स में दो सौ एक रन है, सरसठ का एवरेज जिसमें एक शतक भी शामिल है। हेनरी निकल्स की बात करें तो तीन इनिंग में एक सौ सात रन है इनके। फिन एलन के बाईस रन है एक इनिंग में। ब्लंडल ने भी एक इनिंग खेली यहाँ पर जहां बाईस रन बने हैं। डैरिल मिचेल ने ग्यारह रन बनाए हैं एक इनिंग में और मार्क चैपमैन के भी एक रन है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो अक्सर यहाँ पर जो लिस्टे वाली गेम्स होती हैं वो होती हैं ईडन पार्क आउटर ओवल पर। ये मैच होने वाला है मेन ग्राउंड पर जो कि है ईडन पार्क ओवल, जहां पर शायद न्यूजीलैंड के भी ज्यादा प्लेयर्स ने फर्स्ट क्लास गेम्स या लिस्टे गेम्स ज्यादा नहीं खेली हो।
इनके बॉलर्स की बात करें तो लॉकी फर्ग्यूसन दो इनिंग्स में यहाँ पर पांच विकेट चटका चुके हैं और मैट हेनरी ने चार इनिंग्स में यहाँ पर पांच विकेट पिक करे हैं। चलते हैं दोस्तों अब top picks from New Zealand. Number one पर आते हैं टॉम लेथम, जिनका यहाँ पर चार इनिंग्स का एवरेज हमने जैसे देखा है सिक्सटी सेवन था। विकेट कीपिंग के पॉइंट्स मिल सकते हैं, फॉर्म इनके फेवर में है तो इनको आप अपनी टीम में जरूर रखिएगा। मैट हेनरी की बात करें तो नए बॉल से बॉलिंग करेंगे। श्रीलंका वाली टेस्ट सीरीज में भी काफी सक्सेसफुल रहे थे, दो मैचेस में ग्यारह विकेट चटकाए थे इन्होंने। डैरल मिचेल की बात करें तो फोर्थ टॉप पिक है हमारी, ऑलराउंड वैल्यू दे सकते हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों के थ्रू। श्रीलंका वाली टेस्ट सीरीज में दो सौ रन बनाए थे तीन इनिंग्स में और फॉर्म डेफिनेटली इनके साथ है। फिन एलन की बात करें तो फोर्थ टॉप पिक होंगे हमारे, अटैकिंग ओपनर है, होम कंडीशंस में डेफिनेटली बहुत बड़ा एसेट है। इनका आप डोमेस्टिक फॉर्म भी देखो तो सुपर स्मैश टी ट्वेंटी में एक सौ बत्तीस रन है तीन इनिंग्स में। फोर्थ ट्रॉफी जो कि इनकी वनडे फॉर्मेट वाली इक्विवेलेंट है, वहां पर दो इनिंग में चौरानवे रन स्कोर कर चुके हैं। ये कभी भी मोमेंटम अपने फेवर में खींच सकते हैं फर्स्ट टेन ओवर्स में और इसीलिए हम इनको बैक कर रहे हैं एज अ टॉप पिक। चलते हैं दोस्तों अब Top Picks from Sri Lanka की तरफ। नंबर वन पर आते हैं कुशल मेंडिस, फॉर्म इनके साथ है, विकेट कीपिंग के पॉइंट्स भी आपको मिलेंगे तो ये आपकी टीम में पक्का नजर आ सकते हैं। एंजेलो मैथ्यूज जो कि श्रीलंका के मोस्ट एक्सपीरियंस प्लेयर हैं इस स्क्वाड में, जो कि न्यूजीलैंड के सामने अब तक बारह गेम्स खेल चुके हैं। टेस्ट सीरीज भी इनके फेवर में थी, एक गेम में सेंचुरी भी इनकी आई थी और न्यूजीलैंड के सामने आप इनका एवरेज देखोगे तो पैंतीस पॉइंट आठ पाँच का है। Dasun Shanaka third top pick है from Sri Lanka, all round value है। इंडिया वाली सीरीज भी काफी बढ़िया गई थी इनकी, एक सौ इक्कीस रन बनाए थे तीन इनिंग्स में उन्होंने और यहाँ पर टी ट्वेंटी जो हुई थी इंडिया वाली वहां पर भी एक सौ चौबीस रन बनाए थे तीन इनिंग्स में। तो फॉर्म इनके साथ है, बैटिंग बॉलिंग दोनों में वैल्यू है एंड हेंस आपकी टीम में नजर आने चाहिए। Wanindu Hasaranga fourth top pick है, इनके पास भी स्पिन वाला बहुत बढ़िया ऑप्शन है। I L T twenty जो इन्होंने लास्ट खेला था वहां पर भी पंद्रह विकेट पिक करे थे नौ इनिंग्स में। इस विकेट पर शायद पेस को थोड़ा सा ज्यादा सपोर्ट मिले तो Hasaranga as a captaincy vice captaincy option आप इतना फेवर मत करना, पर आपकी टीम में जरूर नजर आने चाहिए। चलते हैं दोस्तों डिफरेंशियल पिक की तरफ और यहां पर आपको रिकमेंड करेंगे हम couple of players. Number one पर आते हैं एन फर्नांडो जो कि श्रीलंका के इमर्जिंग बैटर हैं, ओपनिंग करेंगे। इंडिया वाली डेब्यू गेम में भी पचास मारे थे, पेस के सामने अच्छा खेलते हैं एंड हेंस हम इनको बैक करेंगे। चमिका करुणारत्ने हैं second differential pick, fast bowling allrounder हैं। न्यूजीलैंड की जो विकेट है यहां पर ये काफी फायदेमंद साबित हो सकते हैं, ओवर्स इनको मिलेंगी, बैटिंग भी कर सकते हैं एंड हेंस एक एक्साइटिंग प्लेयर होंगे। Chad Bowes the third differential pick from this game. New Zealand के ओपनिंग बैटर हैं ये, बहुत बढ़िया फॉर्म में थे सुपर स्मैश में भी, ग्यारह इनिंग में तीन सौ उनसठ रन थे इनके। फोर्थ ट्रॉफी जो कि इनका वनडे फॉर्मेट है वहां पर नौ इनिंग में तीन सौ तिहत्तर रन थे इनके। इस गेम में डेब्यू करने चाहिए और आपकी टीम में भी ये शामिल होने चाहिए। हेनरी सिबली की बात करें दोस्तों तो काफी एक्साइटिंग डोमेस्टिक सीजन था इनका। टी ट्वेंटी जो सुपर स्मैश वाली थी उसमें भी अच्छे विकेट्स पिक करे थे और फोर्थ ट्रॉफी में भी ये कपल ऑफ विकेट लेते हुए नजर आए थे। टॉल लैंकी बॉलर हैं, श्रीलंका के बैट्समैन को जरूर ये ट्रबल कर सकते हैं और थोड़ी सी बैटिंग भी इनके पास एबिलिटी है, तो ये अच्छा खासा डिफरेंशियल पिक और आपकी फैंटेसी टीम का एक अहम हिस्सा बन सकते हैं। चलते हैं दोस्तों सेफ कैप्टनसी पिक की तरफ। नंबर वन पर आते हैं डैरिल मिचेल, जैसे हमने डिस्कस करा था कि दोनों साइड ऑफ the innings पे वैल्यू दे सकते हैं। फिन एलन को भी हम बैक करेंगे because explosive batter है, होम रिकॉर्ड इनका काफी बढ़िया है और ये कभी भी मोमेंटम अपने फेवर में शिफ्ट कर सकते हैं। Matt Henry third safe captaincy pick, specially अगर न्यूजीलैंड बॉलिंग फर्स्ट कर रही है।
ग्रीन टॉप इनको मिला, ये ऊपर बॉलिंग करेंगे और वहां पर श्रीलंका के बैटर्स को पक्का परेशान कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों डिफरेंशियल पिक की तरफ। यहाँ पर नंबर वन पर आते हैं चैड बॉस। हमने डिस्कस करा है कि डोमेस्टिक फॉर्म इनका कैसे कितना बढ़िया रहा है। ओपनिंग बैटर है, एक्सप्लोसिव है और एक अननोन क्वांटिटी है फॉर श्रीलंका। कुशल मेंडिस है सेकंड डिफरेंशियल पिक, जिनके पास विकेट कीपिंग के पॉइंट्स भी आ सकते हैं, फॉर्म इनके फेवर में है और एक अच्छा खासा डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों न्यूजीलैंड वर्सेस श्रीलंका की बेस टीम पे। ये बेस टीम बनी है विजन इलेवन पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। याद रहे टॉस के बाद और फाइनल गेम के पहले आपको मिल जाएगी लाइनअप हमारी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बात करें बेस टीम की तो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमने टॉम लेथम को पिक किया हुआ है। बैटर्स में अगर आप देखोगे तो फिन एलन है और एंजेलो मैथ्यूज हैं। ऑलराउंडर्स में हसरंगा है, शनाका है, मिचेल है। बॉलिंग सेक्शन में हेनरी है और टिकनर है। Because Ferguson available नहीं है तो हमने टिकनर को पिक किया हुआ है। तो ये हो गए दोस्तों हमारे आठ प्लेयर की बेस टीम। अब इसके बाद आपको एक नाइन्थ बैटर पिक करना पड़ेगा, दसवीं पोजीशन पे आपका एक बॉलर होगा और जो ग्यारहवीं पोजीशन है वहां पर आप एक एडिशनल कीपर ले सकते हो in the form of Kusal Mendis अगर श्रीलंका बैटिंग फर्स्ट करती है, या आप एक ऑलराउंडर ले सकते हो in the form of C Karunaratne अगर श्रीलंका पहले बॉलिंग फर्स्ट कर रही है। बैटिंग सेक्शन में अगर आप देखो दोस्तों तो आपके पास चैड बाउस का एक ऑप्शन है जो बढ़िया ऑप्शन है, या फिर आप सेफ जाना चाहो तो ग्लेन फिलिप्स के साथ भी जा सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में अगर आप चाहिए तो श्रीलंका का कोई भी एक पेसर पिक कर सकते हो अगर श्रीलंका बॉलिंग फर्स्ट कर रही है, या फिर आप न्यूजीलैंड का जो थर्ड बॉलर है वो आप इस स्पेस में शिपली जो होंगे उनको आप पिक कर सकते हो, because Shipley बहुत ही एक्साइटिंग ऑप्शन है और हम भी उन्हीं को बैक करने वाले हैं इस गेम के। तो दोस्तों ये था हमारा preview for New Zealand versus Sri Lanka. जल्द मिलेंगे नेक्स्ट गेम के Preview के साथ, तब तक के लिए अलविदा।